आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुंदरू की सबजी की रेसिपी ये सबजी स्पेशल है याने बहुत कम समय में बन जाती है और बहुती बढ़िया इसका स्वाध आता है इसे बनाने के लिए आपको पहले से कोई भी तयारी करके रखने की ज़र्वत नहीं पड़ेगी फटा फट से आप इसे बना कर रिडी कर सकते है इस सबजी को आप एक बार इसी ताह से बना कर देखिएगा बहुती मजे का स्वाध आता है तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं कुंदु की सबजी बनाने के लिए मैंने लिए है 200 ग्राम कुंदु और उसी के साथ ले रहे हुँ 2 हरिमेच एक लिया है मैंने प्याज और साती ले रहे हुँ 1 टमाटर तो अगर आप आधा किलो याने 500 ग्राम कुंदु ले रहे हो तो इससे आपको डबल कॉंटेटी में तो देखिए इस ताह से हमें कुंद्रू को कट कर लेना है तो जिस ताह से हमें कुंद्रू को कट कर लेना है तो जिस ताह से हमें कुंद्रू को कट कर लेना है पर कुंद्रू को पकने में थोड़ा समय लगता है तो अगर आपके पास समय नहीं तो आप इसके चार फाके भी क सकते हैं यानि इसको आप छोटा छोटा भी कट कर सकते हैं इस सब्जी के लिए तो देखिए मैं इस तरह से कट कर रहे हूं और हमें क्या करना है, इसे अच्छी से धू लेना है, कुंद्रो में एक लिस लिसा पन रहता है, वो पूरी तरह से निकल जाना चाहिए, तो अच्छी से हमें से मसल कर धू लेते हैं, और साथी साथ हमें क्या करना है, इसे निकालती समय इस तरह से प्रेस करके निकलना है, दे और टमाटर लिया है, तो टमाटर को भी हमने बारी कट कर लिया है, और उसे की साथ मैंने एक चमज इतना बेसन लिया है, अद्रक लसन भी एक चमज में लूंगी, तो हमें क्या करना है, एक चमज में तेल इसमें आड़ करे हूँ, वन टेबल स्पून लिया है तेल, और साथ ह कुल्द्रु सबजी में। 2-3 मिट के लिए अधे मिट के लिए फ्राय करना होगा। यान है । यह थोड़े कुरोडे किर घुठा य। इस ताह से fry किये हुए कुंद्रू सबजी में बहुती टेस्टी लगते है तो देखिए हम चेक कर लेते हैं कुंद्रू हमेरे पक गए क्या नहीं तो आप देख सकते हैं देखिए इस ताह से कुंद्रू ना हो जाना चाहिए यानि ये थोड़े से पक भी चुके है और इस सबजी में मैंने टू टेबल स्पून तेल इतना यूज किया है तो देखिए तेल गरम हो चुका है इसमें मैंने आड़ किया है जीरा और जीरा जब फूतने लगे ना उस समय हम इसमें आड़ करेंगे तेज पत्ता तो एक तेज पत्ते को मैंने इसमें आड़ किया है और सब्सक्राइब करके ऑगे उसके साथ में अ सब्सक्राइब प्रॉप करें हो कटा हुआ जया कंवायो कि इससे बैसन के साथ और थैसे बैसन पड़िया और पैच पे कलर भी आ जाए कुंद्रू की सब्जी अगर आपको ग्रेवी की बनाना है तो आप किस्ता से बना सकते हैं ये भी मैं आपको साथी साथ बताऊंगी तो देखिए आप देख सकते हैं पैच हलका सा ब्राउन हो चुका है तो इस समय हम इसमें ऐड करेंगे एक चमच इतना बेशन 200 ग्राम कुंद्रू के लिए हमें एक चमच बेशन ऐड करना है और अगर आप 500 ग्राम ले रहे होंगे कुंद्रू यानि आदा किलो अगर आप कुंद्रू के सब्जी बना रहे हो तो दो चमच आपको बेसन लेना है या आपको ध्यान रखना है तो देखिए बेसन को हम अच्छे से भून लेंगे बेसन को भूनने में एक मीट तक लग जाएंगा अच्छा इसका कलर निकल कर आजाना चाहिए यान अच्छे से जाग बनना चाहिए तब तक हमें बेसन को तो अध्रक लसम को भी हम अच्छे से भून लेते हैं और उसी की साथ हम इसमें सुखे मसाले आड़ करेंगे सुखे मसाले इस समय अड़ करने से क्या होता है सबजी का कलर अच्छे से निकल कर आता है तो लाल मेच पौडर मैं ले रही हूँ एच चमच उसी की साथ में हरी मीच ली है दो कट करकर तो हरी मीच जानना बहुत ही जरूरी है तबी कुंद्र के सब्जी अच्छे बनेगी ये हमें धैन रखना है तो इसे हम अच्छे से चला लेते हैं आप देख सकते हो सुखा मसाला भी अच्छे से भून चुका है और इसे के साथ मैं इसमें टमाटर को भी हमें अच्छे से बारिक कट करके लेना है जिसे सब्जी का मसाला ना अच्छा बन जाता है यानि बाइंडिंग अच्छा आ जाती है मसाली के अंदर टमाटर को हम अच्छे से चला लेते हैं और उसी के साथ हम इसमें आड़ करेंगे आधा चमच इतना कसूरी मेथी को कसूरी मेथी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है एक बड़ा चमच इसमें आड़ करें हूँ मलाई तो मलाई के जगा आप क्रीम भी आड़ कर सकते हैं इसे आड़ करने से क्या होता है सबजी का टेस पानी को और इसे एक मीट के लिए हम धक्का रख देते हैं जिसे मसाला अच्छे से एक साथ पक जाएं और उसके साथ मैं इसमें आड़ करें हूँ कुंद्रु को साती लिया है गरम मसाला एक चोथाय चमच और साती हमने आदा चमच इसमें नमख आड़ किया है और कुक किया है और मसालों के साथ हम हाप कुक करेंगे तो देखिए कितनी बड़िया सब्जी लग रही है तो इसमें मैं आप क्या कर रहे हूं आदा ग्लास इतना पानी आड़ कर रहे हूं कुंद्रु को पकने में थुआ समय लगता है पर हमने पहले इसे थुआसा कुक कर लिया आप लगाना है और तीन से चार मिट के लिए कुंद्रु को ड़क कर पका लेना है तो देखिए आप देख सकते हैं कुंद्रु की सब्जी बढ़िया बन चुकी है कुंद्रु का हलका सा कलर भी चेंज हूँ चुका है तो इसमें मैं एड़ कर रहे हूं कटा हूँ अहरा दन तो अगर आपको ग्रेवी की सब्जी बनाना है तो आपको देड ग्लास इसमें पानी सब्च वाली सबुखतार्ट कुंदru वाली cynक नहीं नहीं अच्छी तरह से गल जुक्र आप तेक लगते हैं, इस सब्ची को आ ज्यादा ताम जाम नहीं यानि कम समय में कम इंगिडियंस में बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनती है तो अगर आपको मेरी रेशिपी पसंद आती है तो इसे जरूर बना कर देखिएगा और बनाने के बात ही मुझे कमेंट्स करके बताइगा कि आपकी सब्जी कैसी बने रेशिपी वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली में अगर इसे आप शेयर करते हो तो सभी बना पाएंगे कुंद्रू की इतनी सूपवा टेस्टी सब्जी को तो अगर आपको मेरी रेशिपी पसंद आई है तो रेड ब वाचिंग मैं वीडियो बबाए